तो गाइस अभी इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि pinterest app के अंदर का कोई भी फ़ोटो जो है आप उसको एचडी क्वालिटी में जो है गाइस कैसे आप download करके किस तरीके से आप अपने गैलरी में ला सकते हो। वैसे तो जो है गाइस अगर आप pinterest app के अंदर चलोगे तो यहाँ का कोई भी जो है फ़ोटो अपने गैलरी के अंदर लाने के लिए आप जो है गाइस स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, लेकिन जो है गाइस जो एचडी क्वालिटी में जो गाइस फ़ोटो की क्वालिटी होती है, आप फ़ोटो तो आपकी गैलरी में चली जाएगी अगर आप स्क्रीनशॉट ले लोगे, लेकिन जो है जो एचडी क्वालिटी होता है वो एचडी क्वालिटी में आपकी जो है गैलरी में वो photo नहीं जाएगा। तो गाइस पूरी तरीके से क्लियर और एचडी क्वालिटी में जो है गाइस उस photo को download करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जिस भी photo को आपको अपने गैलरी के अंदर लाना होगा उस photo के ऊपर आपको क्लिक करना है और उस photo को अपने सामने कुछ इस तरीके से आपको कर लेना है। जैसे कि ये गाइस अगर photo है, अगर इस photo का मैं स्क्रीनशॉट लूँगा तो गाइस ये गैलरी के अंदर तो ये photo मेरी चली जाएगी, लेकिन क्लियर तरीके से जो है गाइस नहीं जाएगी। तो क्लियर तरीके से और एचडी क्वालिटी में इसको जो है गाइस लाने के लिए हमें नीचे के साइड में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा शेयर का। हम शेयर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं और इसके बाद नीचे के साइड में गाइस हमको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कॉपी लिंक का। हम कॉपी लिंक वाले ऑप्शन के ऊपर जो है क्लिक करते हैं और अब इतना करने के बाद हम सीधे जो है पीछे के साइड में आ जाएंगे। पीछे के साइड में जब हम आ जाएंगे तो अब जो है गाइस अभी तक हमने किया क्या है, जो photo हमें गैलरी के अंदर लानी है उसका अभी तक सिर्फ और सिर्फ हमने जो है लिंक कॉपी किया है। तो उस photo को अपने गैलरी के अंदर लाने के लिए अब हम गूगल के अंदर चलेंगे। गूगल के अंदर आ जाने के बाद अब गाइस इसके आगे मैं आपको कुछ भी बताऊं इससे पहले कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अभी तक इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस अब जो है उस photo को अपने गैलरी के अंदर लाने के लिए आपको जो है गाइस यहाँ पर सर्च बार के अंदर लिखना है आपको pinterest photo download. जी हाँ गाइस, मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर भी आपको देखने को मिल सकता है। आपको लिखना है pinterest photo download, कुछ इस तरीके से लिखना है और इसको सर्च कर देना है। जैसे ही जो है गाइस आप जब ऐसे लिखोगे और सर्च कर दोगे तो उसके बाद ये जो पहला ऑप्शन आपके सामने ओपन होगा pinterest वीडियो डाउनलोडर, ये जो है गाइस ये एक वेबसाइट है और इसके ऊपर जो है आपको क्लिक कर लेना है और अब आपको जो है इस वेबसाइट के अंदर आपको आ जाना है। जब आप इस वेबसाइट के अंदर आ जाओगे तो गाइस यहाँ पर लिखा हुआ है pinterest इमेज डाउनलोडर। तो गाइस अब यहाँ पर जो है नीचे के साइड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेस्ट your link here. तो इस बॉक्स के अंदर जो है गाइस जिस photo का लिंक आप कॉपी किए रहोगे उसको जो है गाइस यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। तो हम जो है उसको इस तरीके से पेस्ट करते हैं। पेस्ट करने के बाद हम डाउनलोड वाले ऑप्शन के ऊपर जो है क्लिक कर लेते हैं। जब हम डाउनलोड वाले ऑप्शन के ऊपर जो कुछ इस तरीके से क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल के स्क्रीन पर हमें कुछ इस तरीके का जो है डेस्कटॉप देखने को मिलेगा। जैसा कि गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है your image is ready for download. तो आपको कुछ ऐसा लिखा हुआ आएगा और उसके बाद वो photo आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। नीचे के साइड में गाइस आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड I M G. तो अगर इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का जो डेस्कटॉप आपको देखने को मिलेगा। बहुत सारे आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, लेकिन गाइस यहाँ पर जो है आपको इसको इग्नोर करना है। और आपको करना क्या है, जो photo आप download करना चाहते हो वो photo आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी, जैसा कि आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है। तो गाइस आपको भी जब वो photo देखने को मिल जाए तो आपको उस photo के ऊपर जो है लॉन्ग प्रेस करना है। कुछ इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको जो है गाइस यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड इमेज का। आपको डाउनलोड इमेज वाले ऑप्शन के ऊपर जो है क्लिक कर लेना है और उसके बाद गाइस वापस से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड अगेन का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो हम डाउनलोड अगेन वाले ऑप्शन के ऊपर जो है क्लिक कर लेते हैं। अब जब आप इतना कर लोगे तो आप देख सकते हो ऊपर के साइड में लिखा हुआ है डाउनलोड फाइल डाउनलोडेड। तो गाइस इसका मतलब ये है कि जो photo है पूरी तरीके से एच डी क्वालिटी में download होकर के सीधे हमारे गैलरी के अंदर जा चुकी है। तो अगर हम पीछे के साइड में कुछ इस तरीके से आते हैं और अगर हम अपने गैलरी के अंदर अब लेकर के चलते हैं आपको और दिखाते हैं कि वो photo download हुई है या नहीं हुई है, तो हम जो है सिंपल तरीके से गाइस अपने गैलरी के अंदर आते हैं और आप देख सकते हो वो जो photo है हमारी पूरी तरीके से download हो चुकी है और हमारे गैलरी के अंदर भी जो है गाइस आ चुकी है। तो गाइस कुछ इसी तरीके से आप भी जो है अपने किसी भी photo को pinterest app के अंदर का कोई भी photo इसी तरीके से आप जो है एच डी क्वालिटी में अपने गैलरी के अंदर इस तरीके से आप ला सकते हो। सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हो और अभी तक इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आने वाली हर वीडियो आपको इस तरीके से हर देखने को मिलती रहे।